हेलो फ्रेंड, जब भी आप एक passport के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके माइंड में ज़रूर क्वेश्चन अराइज होता है कि passport apply करने के लिए हमें टेंथ क्लास की marksheet देनी ज़रूरी भी होती है या नहीं भी होती। यानी कि अगर हम अपने टेंथ क्लास की marksheet देंगे तो ही हमारा passport बनेगा या फिर विदाउट टेंथ की marksheet दिए हमारा passport बन सकता है। तो इन सब क्वेश्चंस के आंसर्स आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो आपने क्या करना है, इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं और आप इजीली अपने passport के लिए अप्लाई कर सको।
अगर आपकी टेंथ क्लास की marksheet गुम हो जाती है या फिर आपके पास आपकी टेंथ क्लास की marksheet है ही नहीं, तो आप सोचते हैं कि क्या आपका passport बनेगा भी या नहीं, तो ये डिपेंड करता है कि आप किस कैटेगरी के अंडर passport के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो passport के लिए अप्लाई करने के लिए हमारे पास यहाँ पर टू कैटेगरीज हैं। First one is ECR and the second one is non ECR. ECR means immigration check required. Means अगर आप टेंथ क्लास या फिर इससे कम पढ़े लिखे हैं और passport apply करते समय अपनी टेंथ क्लास की marksheet साथ में नहीं लगाते, तो आपको यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की तरफ से एक ईसीआर passport इशू किया जाता है। तो यहाँ पर ईसीआर passport में क्या रहता है कि बहुत सारे लोग जो वर्क परमिट यानी कि काम के पर्पज़ के लिए अरब कंट्रीज़ जाते हैं, यानी कि दुबई, ओमान, कुवैत, इन कंट्रीज़ में जाते हैं, तो वहाँ उनके साथ अच्छा बिहेव नहीं किया जाता, तो उनसे काम भी ज़्यादा करवाया जाता है और उनका passport भी वो अपने पास रख लेते हैं। तो passport ना होने की वजह से वो अपनी कंट्री में भी वापस नहीं आ सकते। तो इसलिए गवर्नमेंट की यही कोशिश रहती है कि अगर आप काम के पर्पज़ से किसी भी कंट्री में जाना चाहते हैं तो आप कम से कम टेंथ क्लास तो पास होने ही चाहिए, ताकि आपको मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की तरफ से एक नॉन ईसीआर passport इशू कर दिया जाए और आप किसी भी कंट्री में विजिट करो तो आप फ्रीली अपना काम कर सको। और आपका passport एक तरह से आपकी प्रॉपर्टी है, वो आपके पास ही होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यानी कि आपका जो passport है वो किसी भी थर्ड पर्सन के पास नहीं होना चाहिए और किसी भी थर्ड पर्सन के पास कोई ऐसा राइट नहीं है कि वो आपके passport को अपने पास रख सके। तो वहीं अगर हम बात करें नॉन ईसीआर passport की, तो non ECR passport means immigration check not required. यानी कि अगर आप टेंथ क्लास या फिर इससे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं और passport apply करते समय अपनी टेंथ क्लास की marksheet लगाते हैं तो आपको यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की तरफ से एक नॉन ईसीआर passport इशू किया जाता है। तो अगर आपके पास आपका नॉन ईसीआर passport है तो आप फ्रीली किसी भी कंट्री में इजीली ट्रैवल कर सकते हैं। तो टेंथ क्लास की marksheet की रिक्वायरमेंट किस टाइप के वीज़ा के लिए होती है, इसके बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं। अगर आप टूरिस्ट पर्पज़ यानी कि घूमने फिरने के पर्पज़ से किसी भी कंट्री में जाना चाहते हैं तो आपको टेंथ क्लास की marksheet की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती। मीन्स आपके पास चाहे ईसीआर passport हो चाहे नॉन ईसीआर passport हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। किसी भी passport के बेसिस पर आप टूरिस्ट वीज़ा पर जा सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें एम्प्लॉयमेंट वीज़ा की, तो इसके लिए ज़रूरी है कि कम से कम आप टेंथ क्लास तो पास ही हो, ताकि आप अगर किसी भी अरब कंट्री यानी कि ओमान, कुवैत, कतर इन कंट्रीज़ में जाओ तो वहाँ आपको सही से काम भी मिल जाए और आपके साथ गलत बिहेव भी ना हो।
और जो आपका passport है वो भी आपकी कस्टडी में ही हो, ताकि जब आपको ज़रूरत पड़े आप अपनी कंट्री में वापस आ सको। तो अगर आप टूरिस्ट पर्पज़ से किसी भी कंट्री में विज़िट करते हैं तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप अपनी टेंथ क्लास की marksheet ना ही लगाओ, क्योंकि जितने ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स आप लगाओगे उतनी ही लीगल फॉर्मेलिटीज़ आपको ज़्यादा कंप्लीट करनी पड़ेंगी। क्योंकि कई बार क्या होता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स में आपका नेम और एड्रेस मिसमैच होता है, तो इस केस में भी आपको बहुत बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। तो इसलिए बेटर है कि जब भी आप passport के लिए अप्लाई करो तो आप अपने मिनिमम डॉक्यूमेंट्स ही अपने साथ में लगाओ। तो अगर आप स्टडी पर्पज़ से जाना चाहते हैं तो आपके लिए ज़रूरी है कि आपके पास आपकी टेंथ क्लास की marksheet हो।
तो this is the end of my video. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for listening and thank you everyone.